इमोर्ते शब्थेके गुरुत्त पुनक अबोर अबोशेशे लंडाने ग्रेफतार निराव मदी 14000 टाकार कोटीर रिन खेलापी मामलार होचे तार बिरुद्धे लंडने ग्रेफतार निराव मदी इज दिन आगी ताके प्रकार्षुर आसता जाखा गी प्रेफतार निराव मदी 15 मदे गुर्खिण अब अबोशेशे ग्रेफतार निराव मदी ईक शांगबातीक दाखा बिदेश मंत्र के तरब्थेके बला होएचे रोजे प्रत्तर पंचुक्ति रोएचे मंग्षेई अनुजाई ब्याबस्था ग्रोहन करा हबे छोद्दो हाजार कोटि रिन खेलापीर मामलारोई चे निरव मोधी बिरुद्धे लांडाने बहुती धरी थाक चिलेन अबम बार बार कोरे एई वोटेर आगे विरुदिते तरब्थेको ओभि जोंक तोला हो एचे जे निरव मोधी थेके शुरू करे बहु बहू बेक्तितो ख़बो शामने आश्चे लंडाने ग्रेफतार निराब मोधी 14,000 कोटी राग रिन खेलापी मामला रोएचे निराब मोधी विरुद्धे लंडाने चिले निबंग किछुदिन आगे जे 26 शामने इसे चलो एक शांग बादिक तीनी निराब मोधी के प्रश्ण कोड़ा चिले इसे साथ सोग्र रोपए के होटाले का अरफ है उसके उपर और अपनी कई कमपनियों को बंद करने के बाद सब्सक्रिवार वो नहीं चुका यथा उसने उसके बाद से वो देश से फरार था पिछले एक लगाई महीने से वो लंडन मे ही था उसने महाँ पर एक डाइमंड कमपनी खूल रखी जो कि उसके नाम से नहीं है और इसी मामले में लंडन की पुलिस में उसको गरखतार किया है थोड़ी देर में उसको कोर्ट में पेश किया जाएगा और ये बड़ी कोप्लिटिक जीत कही जा रही है सब्सक्राइब सब्सक्राइल में ही है उसको और स्केशा किया गया इसके आगे क्या प्रक्रिया है यह देखिए अभी जो एगे एति अकानून के तहर गरफटार किया वह कानून और गर depressed कार किया है और वय दूब से व्यापार करने और प्रयाश करन अन्रे का मामला लंदनButton और चुकि नीरब मोदी का पास्पोर्ट भारा सरकार ने पहले ही रद कर दिया था तो ये भी देखना होगा कि क्या नीरब मोदी फ़री पास्पोर्ट पर लंदन में है या फिर जैसा कि कहा जा रहा था कि उसने ऑस्ट्रिया की नागरिकता ले रखी है वहां के में एक और मामला भारत सरकार वहां पर उसकी शिकायट कर सकती है कि दो दो पास्पोर्ट एक साथ रखने और भारत सरकार को इसके बारे में सुचना नहीं देने के वा का मामला भी बन सकता है अभी खिलाल इस पूरे मामले की जात वेस्ट मिनिस्टर पुलिस करेगी और इस पर जिरह होगी कि नीरब मोदी को क्यों गरफतार किया गया है इसके बाद कोड का रुक क्या होता है यह देखने वाली बात होगी लिकिन अभी एक बड़ी खबर यही है कि 14,700 करोर गोताले के आरोपी नीरब मोदी को लंदन में गरफतार किया गया है और यह भारत सरका वेस्मिस्टर इलाके में ही जो बिटन की संसद है वो है बिंग बैंग जो की लंदन का एक बड़ा लैंड मार्क है वो यही पर है वेस्मिस्टर इलाके में और इसी इलाके में जो कि बेहर पौश इलाका है वहाँ पर एक डाइमन कंपनी के दफ्तर से कामकाज कर रहा था न यूल इसने अभी समेंस्टर अलाके में नीरब मोडी को गरफ्तर आर्ट किया है और थोड़ी लेर वाद अभसे जब गर्फ्तरी की प्रक्रिया पूरी हो जाएगी उसके बाद नीरब मोदी को लंदन के वेस्टमिस्टर कोट में पेश किया जाएगा विकास जी कुटने तेक जीत है भारत के ओर से ये तो हम कहे भी सकते हैं जी आप बिल्कुल देखें लगातार भारत सरकार जो है जो भारत से फरार हो चुके हैं कई ऐसे लोग हैं विजय मालिया से लेकर दवाव बनाया हुआ है सभी सर्तारों पर कि वहां के कानून के मताबिक जितने भी भगोडे हैं आर्थिक अपरादी भगोडे हैं उनको वापस किया जाए भारत को लेकिन चुकि जिस देश में गरफतार होते हैं वहां का कानून लागू होता है और इसके जो प्रक्रिया ह होता है वही होती है कि अगर किसी भी आर्थिक अपराद भगोडे क्योंकि भारत सरकार में से कानून भी पास किया है उसकी परादी जाए वर बाम की चालगा है कि आप आसे मामले की ताहि के वा गर्ट क किया जा सकता है तो इस कि कॉर्प आप ही तरह करता है लिलाट करतना की विधा मालिया के मामले में इसी करह का मुकदमा अनन की कोट में चलिगा है a निरा मुदी कर्णाई तरीकेश करेंगे उसके प्रक्रिया शूरू हो जाएगी टे मामले में शूकरे अभी काज जी